जगा वही है पर फिजा नहीं है नीती और नियत विकास पर अखुई तो दशकों तक उपेक्षित गुरखपूर अब पांस सालों से विकास की नई तस्वीर में सवरने लगा है उद्योगवन निवेश के लिए सांदार डेस्टिनिशन के रूप में उभरे गुरखपूर में अब विदेसी निवेश की संभावनाओ को भी पंक लगने जा रहे हैं उद्योगवन निवेश की संभावनाओ का महौल देखने के लिए यूनाइट किंग्डम यूके के राजनैक एलन जेमल सोमवार 23 मई को गुरखपूर आ रहे हैं वह यहां ओडियोपी में शामिल टेराकोटा क्लस्टर के साथ ही कुछ औध्योगिक इकाईयों के भ्रमड करेंगे गीडा और उद्योग विभाग के अधिकारियों संभ बैठक कर निवेश की संभावनाओ को धरातल पर उतारने को लेकर संभाद करेंगे गोरकपूर और द्योगिक विकास प्राधिकरण गीडा की स्थापना यूतो चार दसक पहले नोईडा की तरजपर हुई थी लेकिन सरकारों की उदासीनता से ही या नोईडा की तुलना में काफी पिछड गया उपेक्षा का दाग मिटा 2017 में जब गीडा के विकास के लिए अपने संसदिय कारेकाल से ही संघर सरत रहे योगिया दितिनाथ यूपी के मुख्यमंत्री बने पांस साल में उनके सतत प्रयासों से गोरकपूर उद्यमयों के लिए पसंदीदा स्थानों में एक हो चुका पांस सालों में कई बड़े एकाईयों की स्थापना हुई है गार्मेंट क्लस्टर और फ्लैटेट फैक्टरी के प्रोजेक्ट से गीडा रेडिमेट कार्मेंट का हब बनने जा रहा है यहां IT पार्क, प्लास्टिक पार्क, स्टेट इंस्टिट्यूट और होटल मेनेजमेंट जैसे मोहतपूर प्रोजेक्ट परवान चड़ रहे हैं यही नहीं देश की नामी कंपनियों ने यहां निवेश की इक्षा जताई है, यह सिलसिला अब विदेशी निवेश की तरफ बढ़ रहा है इसी क्रम में प्रदेश शासन के अपरमुक्ह सचिव MSME नवनीच सहगल की पहल पर United Kingdom UK के राजनाईक एलन जैमल 23 मई को गुरखपूर के दोरे पर आ रहे हैं ब्रिटिस काउंसिल इन इंडिया के डिरेक्टर रह चुके एलन वर्तमान में ब्रिटिस शासन की तरफ से साउथ एसिया में ट्रेट कमिशनर और ब्रिटिस डिफ्टी हाई कमिशनर फॉर वेस्टरन इंडिया की जिम्यदारी निभा रहे हैं युनाइटिट किंडम और एसिया के वीश निवेश संबंधों को मजबूत करने में उनकी महत्वपूर भूमिका है उनकी गोरखपूर यात्रा को लेकर गीडा के मुख्यकारिपाला कधिकारी पवन अगरवाल का कहना है कि इससे गोरखपूर में निवेश की संभावनाए साथ समंदर पार तक विस्तारित होंगी यह मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ के प्रयास से बने और द्योगीक विकास के शांदार मौहौल से संभव हो रहा है गोरखपूर दोरे पर युनाइटिट किंडम के ट्रेट कमिशनर फॉर्स साउथ एशिया एलन टेराकोटा क का यूनिक माटिश शिल्प है जिसे एक जिला एक उतपाद योजना ओडी ओपी में शामिल कर योगी सरकार ने संदरच्छित और संवर्धित किया है सरकार के प्रुत्साहन से आज टेराकोटा उतपादों की जबरदस्त मांग है और इसके प्रोडक्ट कई e-commerce कमपनियों क ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध है एलन टेराकोटा गाओं में शिल्प की बारिक्यों के साथ या भी परखेंगे कि भारत यूनाइटेट किंग्डम के साजह सहयोग से कैसे इसका ग्लोबल दाइरा और बढ़ाया जा सकता है उम्मीद जताई जा रही है कि टे योगिक इकाईयों का भी भ्रमड करें बीदे पांस सालों में योगी सरकार की नीतियों वा प्रोथसाहन से उद्यम्यों का रुझान गीडा के प्रती तेजी से बढ़ा है लेंड बैंक बढ़ने से उद्यम्यों को उनकी मांग के भुताबिक भूखंड भी मिल रहे हैं हम पूरी तरह आशानवित हैं कि एलन यहां के बदले सकारात्मक और द्योगिक मौहल से जरूर प्रभावित होंगे और विदेशी निवेस का मार भी प्रशस्त होगा